गजा के सरकारी मीडिया ओफिस ने आरोप लगाया कि इस्रेली सेना ने रात भर दो भयानक नरसंगार किये एक मस्जिद और एक स्कूल जो अब शर्नास्थल के रूप में इस्तमाल हो रहे थे इन पर बंबारी की गई इसमें कम से कम 24 फिलिस्तिनी मारे गए और 93 घायल हो गए है इन इमारतों की पहचान अलकसा मस्जिद और इबन रश्रत स्कूल के रूप में की गई है जहां सेक्डो विस्थापित लोग रह रहे थे मीडिया ओफिस के मुताबिक पिछले 48 घंटों में गज़ापटी के अलग-अलग हिस्सों में 27 घरों और शरण स्थलों पर हमले किये गए इस्रेली सेना ने बेरूत के दक्षिनी इलाकों पर एक नया हमला किया इससे वहां भारी धमाके हुए आग की लप्टे आस्मान तक उठती दिखी और लिबनान की राजधानी में गूंच सुनाई दी गज़ा के एक एंद्रे हिस्से में अलग सा अस्पताल के पास एक मस्जिद पर इस्रेली हमले में कम से कम 21 फिलिस्तिनी मारे गए दर्जन और घायल बताए जा रहे हैं मौत की आशंका बढ़ने की उमीद है इसमें से कुछ की हालत गंभीर बताई जा रहे है शनिवार सुभा ही इस्रेली हमलों में 50 से ज्यादा फिलिस्तिनी मारे गए इस्रेली सेना ने उत्तरी गाजा के बड़े हिस्सों को खाली करने के आदेश दिये जहांके निवासियों को पहले से ही भीड़ भाड़ वाले मानविय जोन यानि की मानविय जोन अलमवासी में भागने के लिए निर्देश दे दिये गए थे इस्रेली सेना के अर्भी प्रवक्ता ने जानकारी दी हमास ने उत्तरी गाजा में आतंगी धाचा स्तापित किया वहां की आबादी शरंस थलो और स्वास्त सुविधाओ का मानव धाल के रूप में उपयोग कर रहा है उन्होंने कहा सेना आतंगवादी संगठनों के खिलाफ अपने ऑपरेशन जारी रखेगी अधराई ने लोगों को खुले मानविय परिवाहन और सेफ जोन्स का उपयोग करने की सलहादी जो राशिट स्ट्रीट समुद्र की ओर और सलाएदीन स्ट्रीट की तरफ जाते हैं अब तक के सबसे बड़े हमलों में से एक इसे महना जा रहा है इस्रेली सेना ने बेरूत के दक्षन इलाकों में 30 से ज्यादा हवाई हमले किये कम से कम 24 फिलिस्तीनी मारे जा चुके हैं 93 घायल है इस्रेल सेना ने एक मस्जिद स्कूल पर हमला किया इसमें विस्थापित लोग रह रहे थे इस्रेल का दावा है कि मस्जिद और स्कूल का उपयोग हमासद्वारा कमांड और कंट्रोल सेंटर के रूप में किया जा रहा था सायुक्तराश्ट्र महासरचीफ अंटोनियो गुटिरेस ने भी सभी इस्रेली बंदियों की बिना शर्त रहाई के अपील की और इस शेत्र में हिंसा और रखपात को समाप करने का अग रह किया ये घटना करम इस्रेल और फिलिस्तीन के बीच लंबे समय से चल रहा है अब इस संघर्ष में कुछ भी जानकारी सामने आती है हम आप तक जल से जल पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं इस संघर्ष के बीच आम लोग सबसे ज्यादा पीड़ित हो रहे हैं आप अपने कॉमेंस हमें जरूर बताएं बाकी देश दुनिया के अन्याख खबरों के लिए भी देखते रहे हैं जन सत्ता